नमस्कार! शराब घोटाला पुछले दो साल से यह शब्द आपने कई बार सुना होगा, दो साल से BJP की सारी एजंसीز कई रेड मार चुकी है, कई लोगों को गिरिफ्तार कर चुकी है, लेकिन अभी तक एक भी पैसे का हेरफेर कहीं नहीं मिला, कहीं से एक भी पैसा नहीं मि कि किसी तरह का कोई भृष्टाचार हुआ ही नहीं, अगर होता तो पैसा भी मिलता, ऐसे फरजी केस में आम आदमी पार्टी के कई नेताओं को इन्होंने अभी तक जेल में रखा हुआ है, किसी के भी खिलाफ कोई सबूत नहीं है, कुछ साबित नहीं हो रहा, खुले आम पार्दी चल रही है, किसों को भी पकड़ के जेल में डाल लो, अब बीजेपी मुझे गिरफ्तार करना चाहती है, मेरी सबसे बड़ी संपत्ती, मेरी सबसे बड़ी ताकत, मेरी इमानदारी है, जूटे आरोप लगा के फरजी समन भेज के, ये मुझे बदनाम करना चाहते मेरी इमानदारी पर चोट करना चाहते है, इन्होंने मुझे समन भेजे हैं, मेरे वकीलों ने मुझे बताया है कि ये समन गैर कानूनी है, क्यों गैर कानूनी है, ये मैंने इनको विस्तार से लिखके भेजाया है, मैंने बताया है कि उनके समन कैसे गैर कानूनी है, लेकिन उनने मेरी एक भी बात का जवाब नहीं दिया, इसका मतलब उनके पास मेरी बातों का जवाब नहीं है, इसका मतलब वे भी मानते हैं कि उनका नोटिस गैर कानोनी है, क्या मुझे एक गैर कानोनी समन का पालन करना चाहिए, अगर कानोनी रोप से सही समन आएगा, तो मैं पू में भेजाया क्यों कि इस जांच को चलते दो साल हो गए अभी ठीक लोग सब्चुनाव के पहले मुझे क्यों बुलाया जा रहा है पहले क्यों नहीं बुलाया CBI ने मेरे को आठ महीने पहले बुलाया था मैं CBI में गया था उनके सारे जवाब भी दिये थे लेकिन अब ये लोग ठीक लोगसभा चुनाव के दो महीने पहले मुझे बुला रहे हैं तो BJP का मकसद कोई पूछताच करना थोड़ी है इनका मकसद है पूछताच के बहाने के CBI का इस्तिमाल करके दूसरी पार्टियों के नेताओं को तोड़के BJP में शामिल करवाने के काम किया जा रहा है एक नहीं दो नहीं कितने उधारन है जहां किसी पार्टी के नेता के खिलाफ EDI CBI के मामले चल रहे थे या उन पर गंभीर आरोप लगे हुए थे जैसी वो न कि पार्टी में नहीं जाता ये पार्टी में नहीं जाता वो जेल जाता है हृए आज मनीज मनीज सोहदया संजय सिंग और विजयनायर इसलिया में नहीं कि उन्होंने ब्रष्टाचार किया है वो इसलिए जेल में है क्योंकि उन्होंने बीजेपी में शामिल होने से इंकार कर दिया है आज हम बीजेपी का मुकाबला क्यों कर पा रहे हैं क्योंकि हमने कोई भृष्टाचार नहीं किया अगर हमने जरासा भी गलत काम किया होता तो दूसरे भृष्टाचारी नेताओं कितरा आज भी हम भी भी जेपी में शामिल हो चुके तो होते आज तक इस तरह देश के इमानदार निताओं को जेल में डालके और भ्रष्टाचारियों को अपनी पार्टी में शामिल करवाके ऐसे तो देश आगे नहीं बढ़ सकता यह क्या चल रहा है यह जो कुछ भी चल रहा है बहुत खतरनाक है यह हमारे जंतंत्र के लिए बहुत गलत है इस शरीर काय के कत्रा देश के लिए समर्पित है हमें मिलके देश को बचाना है मैं पूरी जी जान से इनके खिलाफ लड़ रहा हूं आपका साथ चाहिए